मेरा नाम मैपल सींग, परोपर अगर मैं बात करूँ तो राजस्तान में सिकर्ड इस्टिक का मैं रहने वाला हूँ, I think राजस्तान से बहुत सारे लोग मुझे सुन पा रहे हैं और मुझे सुन पा रहे हैं, तो उनको भी ऐसा एक उम्मीद जगेगी कि उनके बीच का ही एक आजमी जब आपसे बात कर सकता है, तो आने वाले टाइम में वह भी फेस्बुक के इसी तरह से बात कर सकते हूँ, मेरी लाइब की शुरुवात, आर्मी की नोकरी के साथ हुई, आज साल मैंने डाइट फेरिंग इन्डिस्टी में आने से पटले आर्मी में नोकरी की है, यह बात को मैं बहुत ज़्यादा मानता हूँ, साइद आप भी मानते होंगे, कि सब कुछ उपरवाले की मर्जी से होता है उपरवाले की मर्जी थी कि मैं डारेक्टेरिंग इंविश्टी में करूं और इसी का रिजेल्ट यह रहा कि आज से तक्रीबं साड़े-चार साल जी हाँ साड़े-चार साल पहले नवंबर 2015 में मुझे मेरी जिन्दगी को बदलने वाली गंपरी असलिप यह स्वेलनेस के साथ काम करने का सुभाग्य प्राप्त हुआ बहुत जाधा टाइम नहीं हुआ चार-पांस साल पूछ बढ़ा टाइम नहीं होता है दोस्तों लेकिस पिछले साड़े-चार साल के अंदर न дос अधर क्याओं में जो जो ढूझा है आइवरेज हेलरी पर नोखरी करने वाला इंसान ए इक एवरेज ही सोच सकता है मैं कभी सोचा नहीं करता था उससे भी ज्यादा अच्छा आज मेरी लाइप में हुआ है आज लगजरी गाड़ी मानें चे घर मानें चे करोड़ों की इंकम मानें आज पिछले साड़े चार साल में असली के स्वेलनेस की वज़त से मुझे दस करोड़ से भी ज्यादा जीहां दस करोड़ से भी ज्यादा अड़निंग करने का मोका मिला है मैं इसलिए बताने चारूं आपको कि मां सभी लोग जो भी सुन पा रहे हैं हमारे जोईन असोसियेट भी और नियूगेस्ट भी कि आखिर हमने ऐसा क्या किया कि एक आदमी पुरी जिन्दगी मेहनत करके जब रिटाइर्मेंट आता है कि उसका कि दिलेगा कि लेकि वहां और माताव प्राण चाहते हैं इस लाइख लक uniform जिर चाहिए आप in इन्टमीज में आने वाले में हमारी बात को थीन से क्र से क्राइक में परेंगे और आप यिकीन मानिए zwischen मिरा अरट पेहले वाले से जबर्दस्त आगेवाला में एकका उंसे हुए हम क्या काम करते हैं कैसे करते हैं कैसे उसकी मजरूर्च शुरुआतं करूगा और ऑ Sarah कि आप सभी लोग तयार हैं कि ऐसा मैंने क्या किया एसा हम लोग क्या कर रहे हैं इसकी वजह से इतनी कम टाइम में इतनी सक्षेज बिल सकते हैं तो दोस्त कर दो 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 नमस्का कि अज कि मैं आप सभी का कि अश्लीपियस वेलनेस के कि इस हेल्थ अवेलनेस वेविनार में कि दिल से कि पूरी कंपनी की तरफ से हमारे सारे सीने रिडर्स की तरफ से और मेरी तरफ से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं थैंक्यू वेरी मच्च आपने अपने जिंदगी का बहुत इंपोर्टेंट टाइम आज निकाला इस इन पॉर्मेशन को लेने के लिए पर मैं के किन दिलाता हूं कि अगले 40 मिनट मुझे आपसे रूबरू होके बहुत अच्छा लगेगा और आप भी 40 मिनट के बाद जब आप अपने आपसे बात करेंगे तो आज रियली आपको ऐसा लगेगा कि आपने जिन्दगी में आज बहुत कुछ पा लिए आपकी जिन्दगी में आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा ये केतियासिक रहेगा ऐसा आप मैसूस करेंगे अभी मैं बोल पाद आपका स्वागत है हमारे हल्थ अबेनेस प्रोग्राम में दोस्तों हमारी कंपनी का सब्सक्राइब के ना मसली के स्वेलनेस कि नो नौमबर दो हजार चोदा से इस कंपनी की सुरुवात हुई आज ये कंपनी छटे साल में रेंडिंग कर रही है कि द्वारका सेक्टर 16 से कंपनी का ओपिस है जो कि आप सलाइडी में देख पा रहे है लास्ट सिक्स इयर इस क यह कंपनी के पास यह ब्राइंड कंपनी के पास इस जो की आने वाले टाइम में बहुत बड़े रूप में अपने आपको पहचान बनाती जा रही है और बनाई इस जो लाइसेंस आप देख पा रहे हैं वह सारे के सब्सक्राइब आप कि आज कि डव्लू एचो जी एंपी हलाल पोसर आई एसो के सारे सट्रीविल्स आप देख पा रहे हैं तोस्तों इससे भी बड़ी बात में आपको बताऊं कि आज आपको सुनते होए प्राउड होगा और मुझे बताते होए बड़ा प्राउड होगा होट पर की हिंदुस्तान की पहली कम्पनी जिसकी सारे के सारे प्रोड़क्ट्स यॉरोO फिनले जो कि इंडिया के नहीं एक International Lab है जहां पर प्रोड़क्ट होना की अपने आप बहुत बड़ी बात है और हमारे पास European Lab के एक प्रोड़क्त की रिपोर्ट है और यह साबीद करती है कि हम किदनी जैनुएंटी के साथ काम कर रहे हैं कितने लीजरी तरीके से काम कर रहे हो रहा है हमारे प्रोड़क्ट का रिजल किस तरीके का है इसकी रिपोर्ट आप सामने देख पार है दोस्तों चीजे में आपको बताना चाहरा हूं पिज़ले 6 साल के अंदर इस कंपणी के सच्चाई इमानदारी नेक नियती और अपने बारे में ना सोचके लोगों के बारे में और देश हित में काम करते हुए बहुत सारे नेशनल और इंटरनेशनल अवाड्स इस कंपरी को मिले है जिसमें एक आप सलाइडर में देख पा रहे हैं हिंदुस्तान का बहुत बड़ा चैंपियोन ओप चैंज जो कि हमारे राष्ट्रपती परणाव मुखरजी की माद्यम से अबर कंपनी अंडियंड सीओ को नोमिनेट किया गया और आप जैसा कि इस फिक्चर में देख पा रहे हैं दोस्ति आवार्ड नहीं है यह बहुत बड़ा आवार्ड है जहां पर इस उने मातर 26 लोग सोचके देखिए पूरे हिंदुस्टान की 135 क्रोड की जमसंग्या में से मातर 26 लोगों को और वो भी अलग अलग इंडिस्ट्री कोई राजमिति से थे को बिजनेस्मेंन थे कई स्टेट के मुख्य मंत्री जिन्होंने अपने अपने फिल्ड में अक्स्ट्रा ओर्णरी कुछ ऐसा किया और जिनको सलेक्टेट किया गया जिनका एक आवाड आप सामने देख पा रहे इस यह वन इंडिया ग्रेटेस्ट ब्रांड लेडर्शीप से नवाजा गया और उससे भी सबसे खास बात पॉप्स मेजिन के फ्रंट पेज़ पे अबर कंपनी एंडी एंड सी यो तो फ्रंट पेज़ पे जगए मिली इस्तान मिली उन कंपनी में स्लेक्ट किया भॉक्स न जिसके आधार पे आज आपको स्लाइड में देख पा रहा हैं दोस्तों इसी के साथ-साथ मैं एक चीज़ आपके बताना चाहरा हूं कि आज पुरे हिंदुस्तान में लोग इस कंपनी से क्यों इतना प्यार करते हैं असलिक्यास फांडेशन के माद्दम से वक्त-वक्त पे देश के साथ में खड़ी रहती है और कभी भी देश के साथ में कोई असी घटना हुई और जहां भी थोड़ी सी भी लगा के हमें मदद करनी चाहिए वहां पे इस कंपनी के MD & CEO क्योंकि माँको बताना चाहूं कि दोस्तों हमारे MD साथ का बेग्राउंड, आर्मी देश भक्ति की भावना अलगी होती है और इसी के अलावा हमारे MD साथ ने पुलवामा के टाइम पे ग्रह मंत्री राजनाश सिंजी को भी एक जारा लाख रुपे का चेक और अभी भी कुछ दिर पहले कोरोना से संकट के टाइम में पीएम केर फंड में हमारे MD सामने 25 लाख रुपे का एक डोनेशन दिया है दोस्तों अब हम आ जाते हैं वापिस अपने हेल्थ अवर्णिस प्रोग्राम पे हम हेल्थ अवर्णिस प्रोग्राम जो चलाते हैं हम लोगों को जो बताते हैं वह एक चीज बताते हैं और हम लोगों क्या काम करते हैं अब आपको बताने जाते हैं दोस्तों आप सब लोगों के साथ कुछ information में शेयर करना चाहता हूं कि पुराने टाइम में आपने देखा होगा लोग सत्तर अस्ति नबए साल तक जिया करते थे और बहुत गंबे टाइम तक बहुत ज्यादा स्तरीके से स्वस्त रहा करते हैं उमर के आफिर पड़ाव में थोड़े से उमर के वज़े से कमजोर हो जया करते थे लेकिन आज स्थितियां बदल चुकी हैं लोग आज भी जीते तो हैं लेकिन द्वाईयों के सारे as a medical store बने कैसे क्योंकि पुराने टाइम में हमारे जो खाना पीना हुआ करता था बिलकुछ सुद्ध हुआ करता था लोग अक्सरसाइज करने के लिए घरों से भार निकला करते थे वह किया करते थे घूमने के लिए जाया करते थे लोगों पास टाइम हुआ करता था आज कि वीजी सब्सक्राइब में लोगों पास टाइम नहीं है लोग खाना इने में नैचुरली पास्पूड का चुके हैं और इसी के वज़ज़ से आज हमारी उमर कम होती जा रही है पुराने टाइम में आपने देखा हुगा कुछ ब दन्यवाद देते हैं हमारी मेडिकल साइंस को कि आज इन बिमारियों से लोगों को मरने नहीं जिया जाता है आज बचा लिया जाता है कि और ये बिमारी आप देखी का फैलती किस से थी मत्षट से चुहे से लेकिन आज की सबसे बड़ी प्रोब्लम जो है वो क्या है आज सबसे बड़ी जो प्रोब्लम है बिमारी है वो क्या ओस्ट्यो प्रोसिस अस्तमा डाइबिटीज इस्ट्रोव कैंसर आइप्रेटेंशन ओटरैटिस ओबेसिटी एलेडजी मोटापा आज इस टाइप की बिमारीयों जैसी में नाम ले रहूं को आपको याद आ रहा होगा आपके घर ने की? आपके आणोस कोड़ोस में से जोज रहा होगा आफेरा में जो आज बात करेंगे क्या बिमारी ना मकी शेलती है ना मक्षट से फचलती है तो आखिर ये बिमारी आई पैसे और ना पहले थी, तो दोस्तों ऐसा कुछ तो गलत हुआ है, दोस्तों आपने देखा होगा, हम लोगों ने जो पढ़ाई की है, तो उसमें देखा जाता कि एक आदमी को जिंदा रहने के लिए उसकी बोडी में किन की चीजों की जरोत होती ह है, विटामीन, ट्रेस, इलेमेंट, विनल्स, कार्बोरेटर्स, फाइबर, एमिनो असीड इस तरे विए और ये चीज़ें, हम लोग प्राने टाइम में जो खाना खाते थे, यानि की गोर्ड मेड फूड, उपर वाले ने हमारे खाने के लिए जो चीजे बनाई गई है, आ प्रोडेक्ट, पीजा, बर्गर, चावमीन, कोल्डरिंग, और आप ये मीद लगा सकते हैं कि इस चीजों से हमारी बोड़ी में जो चीज़ानी चाहिए, वो नहीं चाहपाती है, और खाने टाइम में नेचुरल तरीके से खिती होती थी, खाना पकाने का तरीका अलग होता था, जन्क फूड, फास्ट फूड, हम लोग नहीं खाया करते थे, आज के टाइम में, मोडल कोकिंग आ गई, फार्मिंग के लिए किसान अपने पैदावार बढ़ाने के लिए, इस्प्रेई, यूरिया, डियपी, और अत्रीक तरीकी की, हैर या पेस्टी साहिब का साहरा ले रहा है, फीजिकल एक्टिविटी हमारी कम हो चुकी है, एर पोलिशन आप देख रहे हैं, दिनो दिन बढ़ता जा रहा है, वाटर पोलिशन बढ़ता जा रहा है, मोबाइल रेडियसन, यह इतनी बड़ी बिमारी जो पुराने टाइम में नहीं हुआ करती थी, आज के ताइम में आप देखिएगा मोबाइल वेडिशन कितना खत्रना है, दोस्तों जब यह मोबाइल हमारे टीवी के पास और रेडियो के पास रहता है, और जब उसके अंदर रिंग आती है, तो उसमें बाइब्रेट होना शुरू हो जाता है, और हम लोग इसको सीने से चपका प्रोब्लम Εकमडर्यू अर्र जारे जैसे हाटेक, आज आप सुनते हैं हाटेक जैसी बीमारी एक अमोमन सक्वाद हो चुकि है, पुराने टाइम में हाडेटक सिर्फ बुटे लोगों को आ जाया लेकिन आज बच्छों को भी हाटटे का रहा है डाइबिटीज किसी किसी को सुनने को मिलता था लेकिन आज डाइबिटीज के पेसेंट घरगर में पॉर्ट अराइटीस मोटा भी की बात करें कितने बड़ी प्रोब्लम है आप सोचके देखिएगा आपको एक एक जंपल में बताना चाहता हूं पुराने टाइम में जानों लोग घर्षिभार सीटी में जाया करते तो कुछ दुकानों पे लिखा रहता था था मोटा होने के लिए और वजन बढ़ाने के लिए संपरक करें आज उन दुकानों से वह बोड़ हट गए और वहां इंची लिखी वह और प्रफिए कि पथला होने के लिए और वजन गठाने के लिए संपरक के दोस्तों ऐसा है या निए इस तरह की अलग तरीके की विमारियां आज हमारे समाज में हर इंसान को घेर के बटे हुए दोस्तों हम लोग क्या काम करते हैं यह मां आपको बताना चाहते हैं हम लोग आप जिन्दकी में जरूर लागू कीजिएगा उनका कोई पैसा नहीं अगता है प्री और प्रोष्ट है हमारे सारे के सारे असोसियट आज एक चीज बताते हैं कि दोस्त आप जब सुबह उठते हैं तो दो तिन गिलास गरम पानी पीने के आदे डालिएगा आप देखिए सबसे बड़ी प्रोब्लम हमाज हमारी कीचन नहीं हम आपको आज मैं आपको बताना चाहा हूं हाँ हाज जोड़ करके क्या हम सब-लोगक को हमारी किचन को साब करना है kichan के मेरे कीचन में सुदह कर्णे हूँ और उन मसालों के वजए से आप क्या था हल्दी मिर्ची धनिया आज दोस्तों वही मसाले हम लोग घरमें से ना यूज करके मार्केट में लेके आते हैं और आपको बैए एक एक जम्बल बताऊं कि पुराने टाइम में हम लोग जो मिर्ची कुटा करते थे थे आपने देखा हुगा पडोशी के या मिर् दोस्तों आज से आप अपनी कीचन को साथ पीजिएगा हल्दी के अगर बात परें दुनिया की सबसे बड़ी अंटियोक्षिड है प्योर हंदी खाने वाले आदमी को जिंदगी में कभी कैमसर तेशी विमारी नहीं हो सकती थोड़ी सी मैनत होगी सुद मसाले लाएं फूट के खाएं मोबाइल फोन के अगर आप इस्तिमाल करें तो कोशिश करें एयर फोन से इस्तिमाल करें दोस्तों इसी तरह के सारे लो दुनिया में घर-गर जाके लोगों के पास और लोगों को ये बताते हैं क्या खाना है कैसे खाना पीजा कोल ड्रिंक नहीं यूज करना है अगर पीना है तो नारियल पानी पीए लस्षी पीए चाच पीए दोस्तों आपसे जानना चाहते हैं ये काम हम लोग आज पिछले 6 सा से हम लोग कर रहे हैं जो आपको बताना चाहता था इसा क्या कर रहे हो छे साल के यही काम कर दोस्तों अब इच्छी जोर आती है कि कुछ लोगों का सवाल आता है कि सर ओल्डेडी ये बीमारी हमारे घर में परवेश कर चुकी है अब करें तो क्या करें हमारा प्रोग्राम हम लोगों लोंज किया है मैं आईरवेद की बात बता हूं तो आईरवेद आज की नहीं पिछले 5000 साल पुरानी पद्धिक को दुपारा से हिंडूस्तान के अंदर लाइग ने क्या काम अगर किया है तो असलिके स्वेलनेस ने किया हो तो कि आईरवेद की ताकत ही दी दोस् पर काम करने वाले कुछ प्रोडेक्स मनाये हैं इनकि मापको सोट में जानकारी देना चाहूंगा अपनी कंपनी पांच के टीगरी के प्रोडेक्ट आज बनाती है पहली हेल्थ केर, ब्यूटी केर, और और बुर सप्लेमेंट्स प्रोडेक्स हैं सबसे इजी तरीका क्या है आप दोस्तो आप अपने प्रोडेक्स को देखेंगे टो आपको अपने पता जल जाएगा जैसा हमारा पोडेक्स का नाम है वो इसी सी Nomadult सबसे पहला प्रोडेक्ट हमारा हैfalls दोस्तों ऑमुल गोग की मोड़ाने वाला प्रोडेक्स हमारी कंपनी 6 साल पहले लेका आचिक के मात्यम से मुलेटी गिलो आप ये चीजें का यूज कीजिए जिससे कि आप सवस्तर है चाहिए ओल्ड़ी ये सारे के सारे इंग्रेटेट हमारे इम्रोडोग में डले हुए दोस्तों साथ से समंदी कोई प्रोब्लम अस्थमा से कोई प्रोब्लम और आपकी वोडी की इम्र से समंदी जितनी भी प्रोब्लम से उन सब के लिए गायनोडोग और दोस्तों लीवर आज आप घरगर में देखेंगे हार आदमी लीवर का पैसे लीवर के वज़से सारे पीमारिया पैदा हो रही है उसके लिए लिववडोग स्टों लोग थैराड के लिए प्रोड़ू अथ के लिए ब्यूटी के अंदर हम बात करें तो एक अच्छी बहुत अच्छी रेंजे साथ में आप देख में हमारा एक डेंटोडोग जोकि एक पेस्ट है पेस्ट एक काम अनेक दोस्तों मापको यह किन दिलाना चाहता हूं आप जितने भी लोग मुझे सुन पा रहे हैं आपने अगर जिन्दगी में कभी डेंटोडो किया तो यह बात कर सकता हूं मैं जिन्दगी में दुनिया आप दूसरा कोई पेस्ट आप पर नहीं आप इसके दिवाने हो जाएगे पूड़ सप्लिमेंट के हमारे पास बहुत बड़ी रेंज है नोनी नोनी के अगर बात करें तो हमारी बोड़ी में एक एम्मुनुएसिट जितने चाहिए होते हैं सोला उनमिस आठ हमारी बोड़ी पैदा करते हो आठ हमें बाहर प्रक्रत यह दोग बडिशन के लिए टी जी कोफी डोग ओमेड़ वीटा डोग पुरकी डोग बेरी डोग शलीम दोग पाउडर माजड़ आउडर मसल दोग हाई डोग यह बहुत सारे प्रोडेक्स हैं दोस्तों बात प्रोडेक्ट प्रोडेक्ट आपको कहीं भी मिल जाएंगे ले आपको अगर गहराई सी जानना है तो आप यूटूब पे असली पेस्ट वेलनेस के हमारे चैनल पे जाईएगा और वहां सुनिएगा तरह तरह के लोग जिन लोगों को बिजनिस करना है वो अपने प्रोडेक्ट के बारे में तारिफ कर सकते हैं लेकिन दोस्त ऐसे से मतलब नहीं आपको नहीं अपको आउसू आजएंगे और आपके सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे कि या समाज सिवा करने वाली कंपणी है दोस्तों इसी तरीख से कोई भी इंसान आके अपनी बजट के लिए सकता है अपनी जवत के लिए सकता है और दोस्तों इसी के साथ हमारी यहां पे बिजनिस सपोर्ट सूटी भी आपको दी है जो कि आगे लिए कुछ टाइम में मैं आपको सेर करना चाहता हूं आप सलाइब पे चीज देख रहे होंगे कि हम लोग हिंदुस्तान के अंदर हमारे आपकी सोच के अनुसा एक प्योर इठीकल डारेट सेलिंग इंडरस्टी के अंदर जिस तरह से काम किया जाता है उस तरह से हम लोग कर रहे हैं कैसे क्योंकि दोस्तों आपने सुना होगा कि आज लोग डारेट सेलिंगा प्रोड़क्ट लेते हैं तो उसके बाद में उसको पस क्या और जब आपको लोगों की सेलिंग ही दोस्तों जैसे ही आपको यहां पर रॉडऱ्क्ट मिलता है आम यहां से सामने कम्पनी की वेबसाइट आपको दिखाई दे रही है सामने आप उस वेबसाइट के ओपर अपना रजुशे से करा सकते हैं दोस्तो प्रोडेक्ट्स लेने के लिए आप हमारी कंपनी से भी परचेज कर सकते हैं और आज ओल अवर इंडिया इस कंपनी के 200 अलग अलग सहर में उफिसेज हैं फ्रेंचाइजी के माद्यम से हम लोग काम कर रहे हैं आप किसी भी फ्रेंचाइजी आप नियरवाई सीटी से आप नियरवाई लीडर से कॉंटेक्ट करके और आप वहाँ से प्रोडेक्टी भी ले सकते हैं आपकी आईडी एक्टिवेट कराने के लिए हमारे आपे 100 SP का प्रोडेक्ट लेना पड़ता है जिसमें हमारे अलग-अलग प्रोडेक्ट्स के अलग-अलग सेल्स को निधारि हैं यहां पर बिल्कुल कलियर आपकी स्लाइट पर दिख रहा होगा हमारे यहां पर 1 SP के अंदर हम 98 रुपीज का कंपनी करती है पे आउट करती है वह कैसे कैसी करती है मां आपको बताऊंगा कि आपको पोल्डर में और कलिये लिए आपकी वेबसाइट के आपको श्यो है क पर दिख रुपी गौर्मेंट की एक एक नौस और कंडिशन को आमानते हैं यहां पर आप सेवन टाइप इंकम ले सकते हैं पहला यहां पर रिटेल पोड़े दोस्तों जैसे ही आप अपनी जरुर्वत के अनुसार और बजट के अनुसार कोई भी प्रोड़क लेते हैं इतार कंपानी आपको चैन, कैनित यंची सेंट करहि Geld को मुंध सेंट्क तोल लिटेल Um अपर घ्रड़े में बता रहा हूं है यहार पर जैसेही आपकी इना, वदेर मक्री कमिसार कॉर्त के यहां पर लेते हैं यहाँ आइव में प्लेस्मेंट को यहों हो होता है आप प्रोड़क्ट पर चीज करते हूं कि आपका प्लेश्मेंट कंपणी की विबसाइट पर होता है आपको यहां पर रेगुलर इंकम लेने के लिए कंपनी दो ऑर गनाईजेशन आपको देती है एक सेल्स ऑर्गनाईजेशन और एक सेल्स जन्रेशन और में जैसी 100 SP 100 SP का भी इनिस होता है आप यहां से continue income लेना शुरू कर देते हैं और आपको पर 100 100 equivalent SP आपका जो check मिलता है यह 1000 का और यह payment आपका weekly payment रहेगा for example 10 लोगों ने आपके team में 100 100 SP के according product लिया आपके SAO टीम में और 10 लोगों ने SGO टीम के अंदर 100 100 SP का product लिया तो week का आपका payment बना 10,000 इसी तरह से 50,000 एक लाग और maximum आप यहां से week में आपका जो sales commission है यह 1.5 लाग रूपे weekly ले सकते हैं उसके आगे एक income मापको फिर दिखाना चाहूंगा सेकेंड हमारी income आती है monthly sales performance commission दोस्तों जैसे ही आपकी sales achievement organization में 200 SP का business होता है और sales generation organization में 100 SP का business होता है आपको यहां पे 1000 sales commission मिला ही मिला लेकिन 1,500 रुपे का आपको performance commission अलग से और मिलेगा इसी तरीके से company में total 18 promotion दिये गये हैं हर promotion पे आपको एक income मिलती है हर promotion पे एक check मिलता है दोस्त इस plan को हम आपको शुरू करना है उससे पहले 2-3 point आपके साथ में डिसकस करना चाहूंगा आप समझ रहे होंगे कि यह कोई plan है दोस्त में आपको बताना चाह रहे हूं यह कोई business plan नहीं है इस plan को जब आप बारी किसे थोड़ा समझेंगे मेरे साथ में आके तो एक चीज़ आपको जरूर महसूस होगी क्या असलीपेस wellness क्या है असलीपेस wellness का plan क्या है और इसका plan इस इंडेस्ट्री में आए लोगों के सपने जगे लेकिन किसी ने कि उसी वज़य से वो पूरे नहीं कर पाए क्योंकि या तो किसी कंपरी में कोई condition होती या कुछ ऐसा था जो दिखाया जाता था लेकिन होता नहीं था आज सारी की सारी problem और सारी की सारी minus point को खतम करके किसी ए किसी इंसान को आता है आपको बताना हूं आप किसी ने किया भी होगा या कुछ लोग प्रेसर सुन रहे होगे तो वहां पर क्या होता है कि एक आजमी के खर्चे इतने ज्यादा हो जाते हैं क्योंकि शेविंग नहीं कर पाता है इसलिए हमारी कंपनी मंतली sales performance commission अलग से देन तो 3000 का चेक आपको मिल चुका है लेकिन 4500 रुपे का आपका एक चेक commission का अलग से आएगा अगला प्रमोशन जैसे आप यहां पर गोल्ड बनते हैं 1200 SP का बिजनिस आपके sales achievement team में होता है और 600 SP का business आपकी generation team में होता है तो आपको 6000 रुपे मिल चुका है लेकिन 9000 रुपे का एक चेक आपको अलग से कमपनी देती है आपको जो 9000 रुपे का चेक आएगा यह sales performance commission जो आएगा यह commission महिने की last तारिक में आएगा अगर मंतली 30 का है तो 30 को और 31 का है तो 31 को और sales commission जो आपका है वो आपको विकली आएगा इसी तरह से आप आगे 4800 SP, 2400 SP पे आपको 24,000 रुपे का आपको commission मिल चुका है लेकिन उसके साथ साथ आपका आगे का commission 45,000 का इकठा और चेक मिलेगा आगे आप टोपाज बनते हैं 12,000 SP आपके sales achievement organization में और 6,000 SP आपके sales generation organization में आपका 60,000 रुपे का चेक आपको अलग-अलग week में आ चुका है लेकिन जैसी ये complete होता है वैसे ही आपको 10,000 रुपे का चेक इस company की तरब से मिलेगा आपको performance commission के रूप में और साथ इसा यहाँ पे नई income आपके शुरू हो जाती है वो हो जाती है foreign trip और company आपको Thailand का एक trip देती है unconditional आप समझीएगा unconditional इसमें कोई condition नहीं किसी प्राइब सेवन लेवर रुपी स्टार्ट जब आप बनते हैं चोईस हजार SP का business आपके sales achievement में होता है 12,000 रुपे का चेक आचुका है लेकिन आपको 230,000 रुपे का एक चेक sales performance commission का अलग से आएगा next level के आप supplier बनते हैं 48,000 SP का business आपके achievement organization में होता है और 12,000 का आपका generation organization में और आपको 2,40,000 रुपे का आपका sales commission आचुका है अलग अलग पार्ट में लेकिन जैसे ही complete होता है 3,60,000 रुपे का चेक आपका अलग से sales performance commission का आएगा पलस आपको मैंने थोड़ी दिर पहले एक सीद बताई दी कि ये company नहीं है ये प्लान नहीं है ये जितनी की दिक्कत है समस्या है उनको समाधान है और हर समस्या लोग negative क्यों होते काम्याद क्यों नहीं हो पाते उस समस्य वाई और दो बस्तों के साथ company आपको unconditional Dubai का trip भी आपको देगी क्योंकि दोस्त मैं आपको एची समझाना चाहता हूं बहुत सारे लोग यहां पर join भी होंगे और बहुत सारे लोगोंने पहले कहीं किया भी होगा मुझे पहली बार भी सुन रहे होंगे लेकिन अगर आपके घर में positivity है तो आप बिंदास तरीके से बहुत बड़ा काम कशकते हैं लेकिन घर में positivity नहीं है तो साइब आप अपनी पुड़ी ताकत नहीं लगा सकते और इस चीज को असलिके स्वेलने से पहचाना और आपको पूरे परिवार के साथ यहां से आगे के trip आपको देने शु उसके बाद आप डायमंड बनते हैं जब आप डायमंड बनते हैं तब तक 9,60,000 रुपे की अलग सी एक इंकम आच चुकी होती है और उसी के साथ में 12,40,000 रुपे का आपकी बोनस की इंकम सेल्स लिडर्स्री बोनस आपको आजाता है आपको मालदीव का हजबेंड का चेक आपका सेल्स लिडर्सी प्रमिशन आता है और इसी के साथ दुनिया की एक खूबशुरू सी जगह स्वीजर लेंड एक विक्के लिए हजबेंड वाइप वो दो बच्चों के साथ आपको प्रेंट्री पलक से मिलेगा उसके बाद आप ब्लेक टाइमंड बनते हैं 38,40,000 रुपे की इंकम आगे मैं बताऊंगा नहीं लेकिन विक्ली आपको आ रही है आपको यहाँ पर 15,000,000 रुपे विक्ली आ रहे हैं उसके साथ सा 35,000,000 रुपे का 35,000,000 रुपे का एक चेक आपको सेल्स लिडर्सीप कमिशन का आता है पलस रसिया का एक ट्रिक मिलता ह आगे आप रोयल डायमंड जब बनते हैं तो उस टाइम में आपको 59,000,000 रुपे का एक सेल्स लिडर्सीप कमिशन का चेक पलस सिंगापूर मलेशिया हजबेंड वाइप दो बच्चों के साथ एक ट्रिक मिलता है क्राउन डायमंड जब आप बनते हैं मैं परजेंट टाइ का हजबन वाइप दो बच्चों के साथ नेक टापका सुरू हो जाता है अंबेश्टर कलब लिडर्शीप कमिशन इसमें जैसे ही आप आगे चलते हैं 15 लेवल के अंबेश्टर बनते हैं आप रोयल अंबेश्टर बनते हैं आपको मैक्सिमम दो क्रोड 25,000,000 रुपे का एक जब आप बनते हैं तो आपको 12 क्रोड रुपे का चेक आप क्वालिफाई कर जाते हैं और इसी के साथ कंपरी अगेन आपको ओस्ट्रेलिया हजबेंड वाइप और दो बच्चों के साथ दोस्तों यह हमारी इंकम थी इसके बाद में एक इंकम और सुरू होती है हमारी री परचेज इंकम भी दोस्तों आपको बताना चाहता हूं जो कि आपकी एक पैसीव इंकम है और री परचेज इंकम तब होती है जब आपकी कंपनी का प्रोड़क्ट रिजेल्ट देता है और आज पुरे हिंदुस्तान में हमारी प्रोड़क्ट का रिजेल्ट इतना जवातस है कि हमारी इंकम और होती है और हमारी इंकम भी वीगली पे आउट आता है री परचेज के लिए आपके ही के चौतницरा पले और वी यहां आपको बताना चाहूंगा दोस्तों यह मेरा प्लान था जो आपने देखा आपका प्लान के लिए भूद बहुत धन्यवाद और अब मेरे बारे में जरूर कुछ आपको बताऊंगा मैंने यही सारी चीज़े देख के इस कंपरी को जोईन किया था मैं कोण हूं कहां से आया कै कैसे कैसे माने शुरू किया दोस्तों कुछ लोग बात में जुड़े हैं तो मैं दुबारा मेरा इंट्रोडेक्शन देता हूं मेरा नाम मैं पाल सिंग और आज से तक्रीबन साड़े चार्ट साल पहले जब मैं इस कंपनी में आया था तो कुछ चीजां को देखके मैं आया करने के बाद मुझे लगा कुछ समझ आई तो आज से ठीक नौवंगर 2015 यानि साड़ेक्शाफ साल पहले मेरे को दोका मिला हमारी कंपनी के मुलाकात करने का मीट करने का दोस्तों वो जो दिन था वो मेरे जिन्दगी का बहुत हसीन दिन था और मैंने बदाया था कि अपना हर पार्ट आगे वाले से अच्छा होगा तो आज से ठीक साड़े-चार साल पहले अश्रीपेस मैंने क्यों जोइन की क्या लगा मुझे क्या अच्छा लगा वो चीज मा आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि आज कि मैं आप इससे पूछना चाहता हूं मैं भीतर कुछ चीजी आपको बताइए और आपने पुछ चीजी नोट की मैं आपो इतनी भुण स्थे सीजी ये एविश्था उश्रीर हो कि आप अपने घर के अर info आने के साफते हो करो मैंने आपको यह जुरूर बताया कि आप बैट के पानी पीना चाहिए मैं दोस्तों आप से जानना चाहता हूं इस तरह समाज को अवेर करना आप इंसान जिंदिकी में बीमार ना हो और बीमार होने से लोगों को बचाना और उसमें मदद करना यह काम क्या लगता है आपक पैसे बात कीजी अगर आको लगता है कि सिर्फ पैसे कमाने का विजनिस है तो आलग पार पहले बहस्य के लिए सिर्फ पैसा कमाना हुथ bene आदमी तुछ भी करता लेकिन पहले हार आदमी देखता है कि क्या वो आदमी ऐसा काम कर रहा है कि पैसा कमाने के बाद उसको अपने आप से बात करेगा तो उसको लगे का अच्छा काम कर रहा है कोई गलत काम कर रहा है तो दोस्तों मुझे लगता है no doubt हम लोग बहुत इंदुस्तान की पद्दती है 5000 साल पुरानी पद्दती है आज असलीपेस रेलनेस के मादन से हम लोग यह बताना चाहते हैं कि आयरवेद की ताकत क्या है आयरवेद का आज से पूराने टाइम में आप देखिएगा राजा महराजा जो लड़ाई लड़ा करते थे उस टाम ब अगर आगर मैं आपको बताऊं तो शिरफ आप यह और देखिएगा कि आपने संजीवनी बूटी का नाम सुना होगा तो इस यह से आयरवेद में बूटी है जड़ी बूटी है होई है जिन्नोंने एक पुलर जनम देने का भी काम किया है आज आयरवेद हमारे हिंदूस्ता से खतम क्यों हो गया था कि पुराने टाइम में आपने देखा होगा लोग गलियों के अंदर बैच जी पुडिया बनाते थे आयरवेद बेशते थे लेकिन उसमें कोई प्रोफिक्स नहीं था इसलिए हर बैद का बेटा बैद नहीं बनना चाहता था एक डोक्टर बनना चा पुरी टीम के साथ बोडे डिसकस किया और यह सोचा यह मिशन बनाया कि हम हंदुस्तान के अंदर दूबारा से आयरवेद को लेके आएंगे और पुरी दुनिया के अंदर यह साबिक कर देंगे कि आज भी आयरवेद के अंदर जो ताकत है वो दुनिया में किसी चीज में पुरी डॉब मैं डेकन अचीज में गारेंटी से करता हूं और जिंदके में जितने लोगों को ठीक कटता है उससे कई गुना ज्यादा लोग हम लोगों ने हमारी टीम के मादव से आज इस प्रोड़क्ट से ठीक करने का काम दिया दोस्तों लोग बोलते थे कोई मर जाएगा लेकिन दोस्तों आपके सवाल का जबाब देता हूं क्योंकि यह सवाल आ जिनको ऐसा लगता था जिन्दगी बेकार हूं चोंकि जिन्दे का कोई मतलब नहीं है उनको असलिपियस वेलेस्स के प्रोड़क्ट ने एक नई जिन्दगी देने का काम किया दोस्तों दोस्तों मैंने बताया कि आप इस काम को करें तो क्यों करें और क्या फील है आप सोच कि दिखिए उसकी कितनी दुआएं हमारे साथ में मिलती है और आज बड़े बरे लोग सवाल करते हैं कि क्यों पैसे कम आते हैं वह सिरफ इसलिए कमाते हैं कि हम लोग प्रोड़क्ट के साथ-साथ पैसा नहीं दौएं भी कमाते हैं दोस्त कि जब किसी का फाइदा होगा त साधी किये हुए 10 साल 15 साल होके बच्चा नहीं था आप सोचिए कौन ऐसा इंसान है जो पापा नहीं बनना चाहता है लेकिन हमारे प्रोड़क्ट का जब लोगों ने इस्तेमाल करवाया वैसे मैं पता रहूं कि हमारे इस प्रोड़क्ट इन विमारियों के नहीं है लेकिन ज करने से हमारे घर में बच्चे की किलकारी भूजगी आप दोस्तों सोच के देखिए आप असलिपेस करें ना करें लेगन एक चीज जरूर्वर सोचना दोस्त अगर आपने असलिपेस की और करने के बाद आपके हाथ से किसी ऐसे घर में प्रोड़क्ट चला गया और उस प् के बाद इसे किसी की घर में कितनी कुछिया होगी दोस्तों आज मैं बदाऊं कि कैंसर के लिए हमारे पास कोई प्रोड़क्ट नहीं है लेगन फिर भी हम लोग उने नो नहीं नहीं थंडर ब्लास इमनुडोग का कॉंबिनेशन दिव लोगों को दिया और डोक्टर ने जह का हमारा प्रोडिक्ट लो यूज करो अगर आप ठीक होगे तो यह समझ लेना कि 2,35,000 रुपे बच गए और ठीक नहीं हुए तो बस यह समझ लेना कि 2,65,000 रुपे लग गए दोस्तों आप मुझे बताएं धाई लाग का काम अगर 15,000 नहीं हो गया हमने पैसे लगवाए या हमने पैसे बचाए दोस्तों दुनिया की पहली ऐसी कंपनी जो लोगों के पैसे लगवा के नहीं लोगों के पैसे बचवा के पैसे हम लोगों को कमाने का मुझा मिल रहा है दोस्तों यही सारे चीजे यही प्रोड़क का रिजल मैंने देखा क्योंकि एक चीज मैं आप पूरे हिंदुस्तान में आप देखिए, डारेक सेल्जिंग का नाम आता है, आप अपने रिष्टिदार के पास जाते हैं, किसी स्टूडेंट के पास जाते हैं, लोग एक बात बहुते हैं, कि भहिया आप खाना खालो, हमारे घर में आयो बढ़िया रेश्ट करो, लेकिन एक कंपरी की बातें मत करो, दोस्तों, लोग गलत नहींगे, कंपरी की बात मत करो, ऐसा क्यों, क्योंकि एक चीज आपने सुनी होगी, दूद का जला चाच भी फूपूपूप के पिता है, आज पिछले 20-22 साल में, होग सारी हिंदुस्तान में सी कंपरीयां आई, जोना ने ल प्रोडेक्ट ना तो उनकी जरूत का था, ना उनके बजट में था, और ना उनके कभी काम में आया, दोस्तों, वो लोग नेट्रोक मार्केटिंग और डारिट सेलिंग के पर की नगेटिव होगे, लेकिन दोस्तों, आज मैं आपसे एक चीज जानना चाहता है, अगर आपन किसी को 15,000 का प्रोडेक्ट दिया और उसको आराम आगया, क्या वो आपसे कभी नगेटिव होगा? नहीं, लेकिन अगर उसको प्रोडेक्ट अच्छा लगा और आराम आगया हमारे साथ काम नहीं भी किया, तो भी साइध हमें कभी गाली नहीं देगा, दोस्तों, हम लोग इसी सी दांत पर काम करते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि सामने वाले को हम जो प्रोडेक्ट दें, दोस्तों ये बात आप समझ लीजिएगा, कि हम जो प्रोडेक्ट दें, उससे सामने वाला हमारे साथ काम करें या ना करें, लेकिन उसको रिजेंट इतने आने चाहिएं कि व वो बाहर जहां भी जाए वो प्रोडिक को प्रमोट करें दोस्तों पुछ चले कुछ दिनों से आपने देखा पूरी हिंदुस्तान में सारी कंपरियों कैसा काम कर रही है कैसा नहीं कर रहा है मुझे नहीं वालू लेकिन असलिपेस्ट मेलनेस के प्रोडेक्ट का रिजय है औ आज पिसले वीक में मराली की क्लोजिंग थी उम्मीद नहीं कर सकते आप आप सभी लोगों ने इतनी जबर्दस क्लोजिंग की कि दोस्त देखके हम लोग भी ऐसे सर्प्राइज रेगे कि ऐसा क्यों दोस्तों उसका एक कारण है मापको बताओं आप जितने भी लोग सुन अगर आपने सही कंपनी का चुनाव किया आपको ज्यादा मैनत नहीं करनी पड़ेगी आप कम मैनत के अंदर भी ज्यादा बड़े लेवल पर जा सकते हैं कैसे क्योंकि दोस्तों एक चीज मानिए कि आज तक आपको क्या लगता है कि इस इंडर्स्री के अंदर पैसा कमाने क सली के लिए कि एंडर्स्री के अंदर से सब् सब्सक्राइब की सिर्फ किसी इंसान को एक बार बेसे सबस्क्राइब सकते हैं लिकिन जाएगा और बार ॉद्रव भी को प्रोड़ेक और यह बर शोंदे हैं आज जो लोग मेशिंद आ है। प्रोड़ेडर की मिलिद्ध प्रोड़ेट को पर्मोट करते हैं element और दोस्ति आज करते इकरते मुझे बी फिर चाहरे चाहरा चालर चाहिक के अंदर आथ कु custard कु पति बनने मशिञेंट सी में आया था दोस्तो करोड दो कोरring पांच कोरोड गैंग तो पिछले साठोड़े चाप साल के इंदर 10 करोड से उसकीं से जादा की फिस्तोा उपनी मेरे ट्रस पर च्छे लाख से भी ज्यादा लोगों का एक परिवार पूरे हिंदुस्तान के अंदर मेरे साथ कंदे से कंदे मिला के काम कर रहा है इस में सब्सक्राइब दोस्तों आप एक चीज़ और समझिएगा मैं आपको लाइन इतने सारे लोग देख रहे हैं लागों लोग इस रीडियो को सुन रहे हैं फिर भी मैं बोलना हूं कि दस कोड़ रुपे कमाए दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं आप डर्रेक से लिंग नहीं क सकते हैं क्योंकि एक नमबर से नहीं के GST और इंकम टेक्स की चोरी करके कमाते होंगे लेकिन डारेक्ट सेलिंग इंडिस्टी का एक-एक लिडर आज अगर उसका इंकम एक पार्ट अगर गर्वर्मिंट को जा रहा है तो कहीं ने कहीं देश सेवा का भी काम करने दोस्तों हर आदमी को मोका नहीं मिलता कि बोर्डर पे जाके गोली खाए दुस्मन से लड़े लेकिन दोस्तों आज आज आप डारेक्ट सेलिंग करके असली पेस्मेलनेस कास करके क्यों असली पेस वेलेस का मैंने नाम लिया क्योंकि आज हम हिंदुस्तानी लोग हैं और आपको और मुझे प्राउड होना चाहिए कि आज हम हिंदुस्तानी कंपनी करें और आज किसी बाहर की कंपनी को ना करें और यह हमारी सबसे बड़ी देश वक्ति है कि हमारे हिंदुस रहें अगर वो यही मेनत यहां के साथ करें और किसी भी इंडियन कंपनी में करें तो साइध आपकी देश्वक्ति और बढ़ जाएगी दोस्त हमारा जो ट्रीडियेश जाता है उससे गवर्मेंट किसी आर्मी वाले को सेलरी देती है पुलिस वाले को सेलरी देती है कहीं पर थैएर करती है उतक छोटा सा योगदान देश सिवा के अंदर भी हमारा देश बक्ति योगदान रहता है दोस्तों इस इंडिस्ट्य में काम करके हमें एक देश सिवासा भी गूल निबास सकते हैं दोस्तों प्रूसरी बात बनी दोस्तों इस इंडश्री की सबसे खूबसूरत बात यह है कि आपके साथ आने वाले को आप अपने जैसा बना सकते हूं आज मेरे पास जैगवार कार है मैंने जब शुरूआ की थी मेरे पास cycle थी हमने cycle से plan दिया है लोगों के आप हस गोंगों के कभी cycle की चैन उतरती थी कभी हम लोग चड़ाते थी कभी पिछे बैटे थे कभी आगे बैटे थे cycle की तीन तीन लोग बैट के plan देने के हैं दोस्त ल जब इतने कम टाइम के अंदर ओडी वियंड लो मर्शडी जोड जेगवार जैसी लग्जरी कार मेंटेन करते हैं दोस्तों बड़ी बात यह है और यह डारेक्ट सेलिंग इंडुस्तान का आप से सबसे बड़ा इत्यास है और यह में चैलेंज के साथ बोल रहा हूं दोस्त कि कुणि आज तक किसी कंपणी के अंदर प्रोड़क्ट बेस कंपणी और लीगल कंपणी के अंदर इतने कम टाइम के अंदर इतने लग्जरी कार किसी कंपणी में नहीं आप साथ सारों तरफ नजल ढूमा के देख लिजिएगका और एक भी हमारी लीडर के पास शेकिंड आपके प्लेट फोरम पे बड़ा टैलेंट है एक लड़का जब डांस करता और गाता है तो प्लेट फोरम पे रेल्वे स्टेशन पे गाता है तो इसको एक रुपए दो रुपय पांच रुपय दस रुपए मिलते हैं लेकिन लड़के को तभी तो रातों रात इस्टार बन जाधा दोस्त वैसे ताकत आपसे ज़्यादा हमसे ज़्यादा प्लेट फॉर्वर्म की दोस्त च्प्रोध की प्लान और और यह करण ने दोस्त कि आज सारे के सारे लोग पैसे परजा कमा रहा हैं इंकम ले रहे हैं और हाई बड़े बड़े अच्वमेंट ले रहे हैं आप सभी लोग अभी तक सुन पारे थे मैं मैं भी बोल रहा हूं। लेकिन आप सारी के सारी यूटूब पे जाके फिर चेट कीजिए कि हमारे प्रोडेक्टार रिजल्ट आता है कि नहीं होता है। आप decision लें क्योंकि एक मैंने decision ले मैंने लिया था मेरे साथ में बहुत सारे में हमारे crown diamond है, black diamond है उन लोगोंने decision लिया और आज सारे के सारे luxury car catchment है उनके अपने अपने घर के सपने पूरे होते हैं। दोस्तों यही कारण है कि आज मैं बेरी बात करूं। तो दोस्ट सबसे खास बात लोकडाउन जंडरा है कोरोनों का कहर पुरी दुनिया नोचल रहे हैं लेकिन असलिपियस वैलनेस यतनी ताकत रखती है कि असलिपियस वैलनेस में कोरोना से पहले भी मैं 32,00 रुपे महीना कमाता था और आज भी 32,00 रुपे ही महीना कमा रहा हू उनके सवाल का जबाब मैं जरूर यहीं से देता हूं कि सर आपने जो पता है तो 32,00 कैसे आ रहे हैं बताईए दोस्ट जब मैं इस कंबनी में आया था तो कुछ लोगों ने ऐसे बोला था कि एक बार तुक्का लग जाता है बार बार नहीं लगता तो पहली आइडी पे पे एक पे नहीं दो पे नहीं कंटीनियूसली तीन आइडी पे असली के समयले से केपिंग के चेक लेता हूं इसलिए मुझे 32,00,00 से भी ज्यादा पर मंत का हेवरे जाता है दोस्तों यह मेरा चीवमेंट है और इसी वजह से आज सारे